जय जय श्री सीता मानस में श्री काकभूषुंडी जी महाराज को समझाते हुए राम जी कहते हैं, अखिल विश्व यह मोर उपाया, सब पर मोर बराबर दाया। ये संपूर्ण संसार चराचर जगत मेरे ही द्वारा उत्पन्न किया हुआ है और सब पर मोर बराबर दाया। और सब पर जो मेरी दया है वो समान रूप से है। सब पर मैं समान रूप से दया करता हूं, चाहे वो फिर कोई भी हो, जड़ चेतन जगजीव जग कोई भी हो। लेकिन जब भगवान के विषय में बात होती है तो कुछ शब्द हैं जो प्रयोग किए जाते हैं। दया, कृपा, अनुकंपा, करुणा, अनुग्रह, ये शब्द यदि देखा जाए तो प्राय इन सबका जो अर्थ निकलता है लगभग समान है। लेकिन फिर भी दया और कृपा, इसमें थोड़ा सा अंतर है। दया प्राणी मात्र पर समान रूप से की जाती है। क्या कहा? सब पर मोर बराबरी दया। हम्म, दया सब पर है, समान रूप से है। दया सर्वभूतेषु, दया में भेदभाव पक्षपात नहीं होता। एक पे जो दया है वो सब पर है, यहां पे भेदभाव और पक्षपात नहीं होता। जैसे मत्स्य पुराण में दया का लक्षण बताते हुए कहा गया है कि जो संपूर्ण भूतों में अपनी आत्मा के ही समान हित के लिए, शुभ कल्याण के लिए आचरण करता है और निरंतर समान भाव से आचरण करता हुआ प्रसन्न होता है, सब में समान भाव से आचरण करता हुआ प्रसन्न होता है, उस क्रिया का नाम दया है। है ना? संपूर्ण भूतों में, अर्थात संपूर्ण चराचर जगत में जो एक समान आचरण कर रहा है हमारे अंदर बैठ के, और उस आचरण को एक समान रखकर ही प्रसन्न हो सकता है, वो दया है। फिर चाहे दूसरा कोई पुरुष हो, चाहे उसका अपना कोई सखा हो, है ना, मित्र, बंधु बांधव जो भी हो, अथवा उनसे द्वेष करने वाला कोई शत्रु ही क्यों ना हो, है ना, सब में आत्मा को इंगित देखकर कि इसके अंदर भी वही आत्मा है जो मेरे अंदर है, ठीक है, सबके प्रति समान भाव, चाहे सामने शत्रु है, मित्र है, अपना है, पराया है, दुख देने वाला है, सुख देने वाला है, जो भी है, क्या मन में रखना कि जो मुझमें है वो इसमें है, दोनों में कोई अंतर नहीं है ना। सूर्य एक ही है, जिस सूर्य की छाया मुझमें है उसी सूर्य की छाया इसमें भी है। तो जो इस प्रकार से समान भाव रखकर बर्ताव किया जाता है उसको कहते हैं दया। और दया सब पर समान रूप से की जाती है। लेकिन कृपा, ये प्रश्न कुछ समय पहले आप सभी का आया भी था कि कृपा और दया में अंतर क्या है। तो जो कृपा है ना, ये अपना जो निज जन है उस पर की जाती है। अपना आज्ञाकारी हो, अपने वशीभूत हो, अपना दास हो, या फिर अपना कोई अभिन्न मित्र हो, या अपना पुत्र हो, इन पर कृपा की जाती है। इन पर दया नहीं की जाती, इन पर की जाती है कृपा। जैसे एक भाई सामान्य धर्म होता है और एक क्या होता है विशेष धर्म, है ना। गंगा जी में स्नान करना, भगवान का नाम स्मरण करना, अपने धर्म का पालन करना, ये सामान्य धर्म में आता है, है ना, ये सब कर सकते हैं। लेकिन विशेष रूप से किसी को कोई अनुष्ठान बताना, गुप्त रूप से किसी मंत्र की दीक्षा दे देना, नहीं नहीं देखो ये मंत्र हम तुम्हें दे रहे हैं, तुम किसी को बताना नहीं, ये क्या है, ये विशेष कृपा है, इस पर ये विशेष धर्म है। इसी प्रकार सामान्य रूप से जो सब पर दया की जाती है, है ना, सबके, सबको देखकर जो मन में करुणा उत्पन्न होती है उसको दया कहते हैं। और विशेष कोई प्रेमी है उसके प्रति जो करुणा उत्पन्न होती है उसको कहते हैं कृपा। क्योंकि सामान्य धर्म से विशेष धर्म होता है, उसका प्रभाव अधिक होता है, इसलिए दया से जो कृपा है वो अधिक बलवान है। दया कृपा के आगे नहीं टिक सकती। अभी तक शायद आप सभी को समझने में थोड़ी समस्या हो, अब आप और अच्छे से समझेंगे उदाहरण के साथ। जैसे अम्बरीश और दुर्वासा जी, इनका दृष्टांत ले लीजिए। भाई भगवान की जो दया है वो अम्बरीश जी पर भी है और दुर्वासा जी पर भी है, दोनों पर ही समान रूप से है। लेकिन अम्बरीश जी पर विशेष कृपा थी। क्यों थी? वो इसलिए क्योंकि उन्होंने अपना सर्वस्व भगवान को अर्पण कर रखा था। वे अपने लिए कुछ भी पुरुषार्थ नहीं करते थे, कुछ पुरुषार्थ नहीं, अपना तन मन प्राण समस्त कर्म भगवान के अर्पित। उनके पैर चलते थे तो केवल भगवान के दर्शन के लिए, भगवान के क्षेत्र में जाने के लिए। चरण राम तीरथ चली जाही, राम बसौ तिनके मन माही। चलते भी थे तो भगवान के धाम जाने के लिए, भगवान के मंदिर जाने के लिए, भगवान का भजन करने के लिए, भगवान के निमित्त कुछ ना कुछ करने के लिए, है ना। और उनका सिर सदा भगवान की वंदना में ही झुकता था।
सदा भगवान के लिए अर्पित। माला है, चंदन है, जितनी भोग सामग्रियाँ हैं, वो सब भी भगवान की अर्पित। भगवान को भगवान को समर्पित करते थे कि इन सबसे प्रेम उत्पन्न हो। तो जो प्रेम जितने सर्वसाधारण लोग होते हैं, उनको नहीं होता, वो भगवान के जो निज जन हैं, उनको प्राप्त हो जाता है। और भगवान की इच्छा से ही वो अपने जीवन के जो कर्तव्य कर्म हैं, उनमें प्रवृत्त होते हैं। तो उसी प्रकार दुर्वासा जी, उनके अपने जीवन में जितने उनके कर्म थे, इंद्रियों के अंतर्गत आने वाले जो भी उनके व्यवहार थे, है ना, वो सब भगवान के प्रति ही पूर्ण रूप से समर्पित कर दिए थे उन्होंने। राजा थे तो शासन भी करते थे तो जो वेद आज्ञा है, ब्राह्मणों की जो आज्ञा है, उसके अनुसार ही पृथ्वी का शासन करते थे। अब एक और कौन? एक और तो भगवान को समर्पित पूर्ण रूप से राजा अम्बरीश, जो पूर्ण रूप से भगवान को समर्पित हैं। और दूसरी ओर कौन? दूसरी ओर श्राप की पोटली सदा अपने जो सिर पर रखे रहते हैं, बस जहाँ मन किया पोटली खोल दी। वो अपनों को ही सर्वसमर्थ मानने वाले महर्षि दुर्वासा। राजा अम्बरीश अपने व्रत की पारायण के लिए जैसे ही भोजन करने के लिए बैठे, वैसे ही वहाँ पे महर्षि दुर्वासा आ गए। अब राजा थे तो अतिथि को भोजन करवाना आवश्यक था। अब अतिथि को भोजन करवाए बिना कैसे खाएँ? तो उन्होंने कहा कि महाराज स्वीकार कीजिए। तो दुर्वासा जी तो दुर्वासा जी हैं, तो उन्होंने निमंत्रण तो स्वीकार कर लिया। तो दुर्वासा जी ने कहा कि देखो भाई, मध्याकाल हो रहा है तो मुझे तो संध्या करनी है, जो नित्य नियम है वो मुझे करना है, वो मैं करके आता हूँ, आप तब तक प्रतीक्षा कीजिए। तो अम्बरीश जी ने कहा कि ठीक है। तो वो अपना नित्य नियम करने के लिए, संध्या आदि करने के लिए यमुना जी के तट पे चले गए। बहुत देर हो गई। इधर जो उनकी तिथि थी, जो तिथि का व्रत था, उसके लोप होने का समय आ गया, उसके लोप होने का समय आ गया। आज की तरह समय नहीं कि रात के बारह बजे तक चल रहा है, नहीं, उस समय जो दिन था वो सूर्योदय से चलता था और सूर्यास्त तक चलता था, उतना ही था। अब तिथि के समाप्त होने का समय आ गया। तो राजा ने क्या किया कि वहाँ पे जो भी ब्राह्मण थे उनकी आज्ञा से तुलसी दल और थोड़ा सा गंगा जल ये पी के अपने व्रत को पूर्ण कर लिया। अब दुर्वासा जी जब आए तो उन्होंने देखा कि इन्होंने मेरे से पहले व्रत का पालन पूर्ण कर लिया, मेरी प्रतीक्षा नहीं करी, भयंकर कुपित हो गए, रोष में भर गए और कहने लगे कि तुमने मेरा मान भंग किया है, तुम जानते नहीं हो? जानते नहीं हो मैं कौन हूँ? मैं हूँ महर्षि दुर्वासा, जिसके क्रोध से तीन लोग डरते हैं। मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। तुरंत राजा को मारने के लिए अपने कमंडल से थोड़ा सा जल अभिवंदित किया, भयंकर कृत्या को उत्पन्न कर दिया और कृत्या से कहा कि इस राजा की तुरंत हत्या कर दो, राजा की तुरंत हत्या कर दो। अब अम्बरीश जी, अम्बरीश जी तो अपना जो भी पुरुषार्थ था वो भगवान को अर्पित कर चुके थे। राजा हैं, परम तेजस्वी हैं, परम शक्तिशाली हैं, परम बलशाली हैं, अस्त्र शस्त्र में निपुण है, लेकिन सामने कौन है? महर्षि दुर्वासा। विरोध नहीं किया, ये नहीं कहा कि लाओ मैं, मेरा धनुष बाण कहां है, मैं कृत्या को अभी नष्ट करता हूं। नहीं, कोई विरोध नहीं किया, कुछ भी नहीं। अगर विरोध करते तो जो भगवान की तरफ ओर से जो रक्षा हुई वो नहीं होती, क्योंकि वहाँ पे अपना पुरुषार्थ आ जाता, अपना बल आ जाता, फिर वहाँ पे भगवान का बल काम नहीं करता। एक भरोसा एक बल, एक का ही भरोसा एक का ही बल, जहाँ अपना आ जाता है फिर वहाँ भगवान का बल काम नहीं करता। तो दुर्वासा जी, दुर्वासा जी तो अपना जो भी पुरुषार्थ था सब भगवान को समर्पित कर चुके थे। तो दुर्वासा जी अब कृत्या को देखा तो ना ही भयभीत हुए, ना ही उन्होंने भागने की कोशिश की और ना ही कृत्या के निवारण के लिए कोई प्रयत्न किया कि इससे मेरी रक्षा हो जाए। जैसे प्रहलाद जी, हिरण्यकश्यप ने कहा कि ये तुम्हारी बुआ है, इनकी गोद में जाओ और अग्नि में जाके बैठ जाओ। ठीक है, कोई बात नहीं। बुआ ने गोद में लिया, अग्नि में जाके बैठ गए, कोई बात नहीं। काल कोठरी में बंद कर दिया, भयंकर सर्प जहाँ थे, चुपचाप जाके बैठ गए, कोई बात नहीं, भगवान हमारे रक्षक है, किसी का विरोध नहीं। हम क्यों अपनी रक्षा के प्रयत्न करें जब हम अपनी रक्षा में समर्थ ही नहीं है। परम बलशाली, परम सामर्थ्यवान, सर्वसमर्थ भगवान है, हम तो उनके आश्रित हैं ना, तो वो देखेंगे ना क्या करना है क्या नहीं करना है। दुर्वासा जी ने जब कृत्य उत्पन्न करी तो अम्बरीश जी ने कोई भी निर्णय नहीं लिया, अपनी ओर से कोई निर्णय नहीं लिया, रक्षा करनी है या भागना है या कृत्या को मारना है, कुछ भी नहीं। एक भरोसो एक बल एक आस विश्वास, बस एक ही विश्वास कि भगवान हमारे रक्षक हैं और भगवान का हमें भरोसा है। कोई भी, और मन में भयभीत भी नहीं हुए कि कहीं भगवान लेट हो गए, कहीं भगवान को आने में देर हो गई, कहीं रक्षा में देर हो गई तो ये मेरी हत्या कर देगी। कोई भय नहीं, बिल्कुल निर्भय, बिल्कुल भगवान के बल से बिल्कुल निर्भय। क्या हमारा जीवन ऐसा है? छोटी छोटी परेशानियाँ जाती हैं, भगवान ये ऐसा कर दिया, भगवान वैसा कर दिया, भगवान ये हो गया, भगवान वो हो गया, अरे मेरा बिजनेस नहीं चला, भगवान ने ऐसा कर दिया।
बताओ कैसे भजन कर रहे कि मैं बिज़नेस चलने लगे? ये स्थिति है। ऐसी स्थिति है। और करना क्या है? बोले भगवान की प्राप्ति करनी है। ऐसे होगी भगवान की प्राप्ति। ऐसे होगी। देखिए, अम्बरीश जी का चरित्र देखिए। बिल्कुल अडग, कहीं भी कोई भय नहीं, कोई रक्षा का प्रयास नहीं, केवल भगवान का भरोसा, है ना? और जो सब समर्पित हैं भगवान के लिए, उनके युवक क्षेम की रक्षा भगवान स्वयं करते हैं। उनके लिए भगवान स्वयं उनकी ज़िम्मेदारी लेते हैं। राजा अम्बरीश चाहते तो श्राप दे सकते थे, परम तेजस्वी महात्मा थे, कोई बात नहीं, ऐसे सच नहीं है, लेकिन श्राप से, अपने योग बल से भी कृत्या को नष्ट कर सकते थे। लेकिन अपना श्राप हो, अपना वरदान हो, अपना योग हो, अपना बल हो, ना अन्यम जाने न जाने न जाने, प्रभु मैं तो कुछ नहीं जानता, मैं तो आपका बालक हूँ, सब समर्थ रक्षा करने वाला आप हैं। अम्बरीश जी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, वो तो सब कुछ भगवान को समर्पित कर चुके हैं। अगर स्वयं अपना बचाव करते तो शायद भगवान का सुदर्शन चक्र कभी नहीं आता बीच में, लेकिन भगवान के भरोसे होकर उसी स्थान पर खड़े रहे, एक पैर भी पीछे नहीं हटाया। ये क्या हुआ? कृत्य उत्पन्न हो गई, एक पैर भी पीछे नहीं हटाया, भगवान को समर्पित, भगवान के भरोसे। तुरंत सुदर्शन, जैसे ही कृत्या झपटी है मारने के लिए, तुरंत सुदर्शन चक्र पता नहीं कहाँ से प्रकट हो गया और कृत्या को उसी क्षण नष्ट कर दिया। और कृत्या को नष्ट कर दिया तो देखिए, भगवान का भजन केवल पाप को नहीं, जो हमसे पाप हुए हैं केवल वो नहीं, पाप की जड़ को भी नष्ट करता है, उन विषय विकारों को भी नष्ट करता है। अब क्या हुआ? अब जिसने हत्या का प्रयास किया वो तो नष्ट हो गई, लेकिन जिसने हत्या के लिए भेजा वो तो बचा है ना। अब सुदर्शन चक्र तो सुदर्शन चक्र है, जब तक कि भक्त की पूर्ण रूप से रक्षा नहीं होगी। लग गया अब दुर्वासा जी के पीछे। अब दुर्वासा जी ने तो ना इधर देखा ना, ना उधर देखा, जो भागे हैं झोली डंडा लिए हुए तो कहीं नहीं रुके, सीधे पहुँचे इंद्रलोक। देवराज, देवराज, अरे देवराज मेरी रक्षा करो, देवराज मेरी रक्षा करो। बोले महाराज क्या हुआ? बोले सुदर्शन चक्र मेरे पीछे लग गया है, मेरी रक्षा करो। देवराज ने कहा महाराज हम महाराज क्या रक्षा करें, हम तो खुद आपकी शरण में रहते हैं, कभी कुछ हमारे पास कुछ हो, हो जाए तो महाराज आप ही हमारी रक्षा कर देना, हम तो महाराज रक्षा नहीं कर सकते। अरे तुम किसी काम के नहीं, हटो।
चले गए ब्रह्मलोक, दरवाज़ा खटकाया खटकाया, ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी ब्रह्मा जी रक्षा करो। ब्रह्मा जी आए, भैया क्या बात? बोले ऐसी ऐसी बात थी और अब ये सुदर्शन हमारे पीछे लग गया है, रक्षा करो। ब्रह्मा जी ने तुरंत दरवाज़ा बंद कर लिया, बोले हम नहीं रक्षा करेंगे, चले जाओ, तुम्हारे चक्कर में हमारा भी हो जाए कुछ, है ना, तुम्हारे चक्कर में क्या पता है हमारे भी पीछे पड़ जाए, क्योंकि है ना निज अपराध, भगवान भी अपना अपराध तो छोड़ देते हैं, लेकिन भक्त का अपराध हो जाए तो क्षमा नहीं करते, है ना। जो अपराध भगत कर कर ही राम रोष पावक सो जरई, तो भक्त का अपराध तो तुमने किया है, हम तो रक्षा नहीं कर सकते। शंकर जी के पास पहुँचे, शंकर जी ने भी शरण नहीं दी। शंकर जी ने कहा कि देखो भाई, भक्त का अपराध आपसे हुआ है, देख लीजिए, यदि भगवान के आप शरणागत हो जाएँ, यदि आप पूर्ण रूप से समर्पण भाव से केवल भगवान के आश्रित हो जाएँ, केवल भगवान के अवलंबन में, केवल भगवान का आश्रय, तो त्रिलोकी में भी किसी में सामर्थ्य नहीं है जो आपका अहित कर सके। जो अपराध भगत कर, कर राम रोष पावक सो जरई, किसी में सामर्थ्य नहीं है जो आपका अपराध कर सके। और कोई अपराध कर दे भी देगा, कोई अपराध भी कर देगा, तो भगवान है आपकी रक्षा के लिए। और जिसने अपराध किया है उसकी रक्षा वैसे ही नहीं होगी त्रिलोकी में, जैसे आज दुर्वासा जी की नहीं हो रही है। कोई दुर्वासा जी की रक्षा करने को तत्पर नहीं है। वैसे दुर्वासा जी कहीं जाते थे, आइए महाराज, महाराज बैठिए, महाराज बैठिए, बढ़िया दुर्वासा जी के चरण धोए जाते थे, चरण उदक को देवराजेंद्र पीते थे, अरे महात्मा है, है ना, बढ़िया से पैर दबाते थे, ला भैया भोग लेके आओ, भोग प्रसाद लेके आओ, है ना दुर्वासा जी। आज कोई काहू बैठन कहा ना वही को रख कई राम कर दो ही, किसी ने आज बैठने तक को नहीं पूछा, दरवाजे नहीं खोला सकल देखे किसी ने, सबने कहा भैया आगे बढ़ो, यहाँ जगह नहीं है। ऐसी दुर्दशा हो जाती है राम जी के भक्त से दूर करने वाले की, ऐसी दुर्दशा। शंकर जी के पास पहुँचे तो शंकर जी ने कहा भैया हम तो नहीं रख पाएँगे, है ना। अब जब कहीं शरण नहीं मिली, कहीं शरण मिली तो भाई पहुँचे अब महाविष्णु जी के पास। पहुँच गए, भगवान प्रभु ये तो आपका ही सुदर्शन है, रक्षा करो। भगवान ने कहा कि देखो भाई, मैं भैया कुछ नहीं कर सकता, अहम भक्त पराधीन हूँ, मैं तो स्वयं भक्तों के अधीन हूँ, मैं तो स्वयं भक्तों की अच्छा इच्छा अनुसार ही चलता हूँ, मैं तो भाई भक्त की भी भक्त का तो मान टल नहीं सकता, मैं तो कुछ नहीं कर सकता।
और किसी और का होता, हो सकता था भाई शंकर जी का त्रिशूल पीछे पड़ा होता या ब्रह्मा जी का ब्रह्मास्त्र पीछे पड़ा होता तो मैं कहीं ना कहीं आपकी रक्षा कर भी देता। लेकिन आप तो भक्त का अपराध करके आए तो मैं तो फिर रक्षा आपकी कर नहीं पाऊँगा और ना ही मैं इसमें कोई हस्तक्षेप कर सकता हूँ। मुझे माफ़ कीजिए। ये तो वही भक्त का अपराध है और मेरी सामर्थ्य से बाहर है। तो दुर्वासा जी बोले, भगवान ऐसा ना कहो। भाई आप तो सर्वसमर्थ हैं। अरे हम भी तो आपके ही भक्त हैं। तो भगवान ने कहा कि देखो, भक्त तो आप अवश्य हैं, लेकिन आप दया के पात्र वाले भक्त हैं। आप कृपा के पात्र वाले भक्त नहीं है। सब पर मोरी बराबर दाया आप वो हैं, अम्बरीश जी कौन है? तिन में है जो परिहरि मदमाया, भजे मोहि मन बचु अरुकाया। पुरुष नपुंसक नारी वा जीव चराचर कोई सर्व भाव भजी कपट तजी, मोहि परम प्रिय सोई। अम्बरीश जी वो है, वो मुझे परम प्रिय है। आप तो साधारण भक्त हैं, लेकिन वो मुझे प्राणों के समान प्रिय है। नहीं नहीं, आप दया के पात्र हैं, आप कृपा के पात्र नहीं है। तो दुर्वासा जी ने कहा कि प्रभु, आप तो प्रभु मेरा त्याग कर रहे हैं और अम्बरीश जी को अपना रहे हैं, ये तो प्रभु कोई बात नहीं। भी आपकी दृष्टि में तो मुझमें और उनमें कोई अंतर नहीं होना चाहिए ना, आपकी तो दृष्टि सब में समान है, आप अंतर क्यों कर रहे हैं? तो भगवान ने कहा बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, भाई सब पर मोरी बराबर दया, मेरी दया आप दोनों पर है, समान रूप से है, लेकिन अम्बरीश जी मेरे निज जन हैं। एक वाणी करुणा निधान की सो प्रिय जाके गति न आने की, उनको मेरी सेवा किसी की गति नहीं है, इसलिए वो मुझे प्रिय हैं, वो मेरे अपने हैं, वो मेरे निज जन हैं, इसलिए अम्बरीश जी पर कृपा विशेष रूप से है और उनके मामले में मैं हस्तक्षेप नहीं कर सकता, है ना। कि देखो भाई मैं उन्हें क्यों छोड़ सकता हूं, मैं उन्हें नहीं छोड़ सकता, मैं अपने भक्त का एकमात्र आश्रय हूं, उसका मेरे सिवा कोई नहीं जानता, वो वो किसी को नहीं जानता, है ना। जो इस प्रकार से मेरा आश्रय ले लेता है, जो इस प्रकार से मेरा आश्रय ले लेता है, ऐसे भक्त को छोड़कर ना तो मैं आपको चाहता हूं, क्योंकि आप दया के पात्र वाले भक्त हैं ना, ना तो मैं आपको चाहता हूं और ना ही तो मैं अपनी अर्धांगिनी लक्ष्मी जी को इतना प्रेम करता हूं जितना मैं अपने ऐसे भक्तों से प्रेम करता हूं। अरे ऋषिवर, आप ही सोचिए, आप ही विचार कीजिए, जो मेरे भक्त, देखिए यहां पे भगवान ने अपने भक्त के लिए क्या परिभाषा कही है। जो मेरे भक्त अपनी स्त्री, अपना घर, अपना पुत्र, अपना परिवार, अपने गुरुजन, अपने परिजन, अपने प्राण, अपने धन और यहां तक कि इस लोक और परलोक, इन दोनों को भी त्याग करके, इन दोनों का विचार छोड़ करके केवल एकमात्र मेरी शरण में है, आप ही बताइए मैं उन्हें कैसे छोड़ सकता हूं।
आप ही बताइए ना। ये दादागर पुत्राप्तवान प्राणान वित्त में संपरम, है ना? हितवा माम शरण आता मैं उनको कैसे छोड़ सकता हूँ? मैंने नहीं छोड़ सकता। तो दुर्वासा जी ने कहा कि भगवान, देखिए, यद्यपि मैं भाई आपके अनन्य भक्तों के समान कृपा का तो पात्र नहीं हूँ, लेकिन प्रभु मैं आपकी दया का तो पात्र हूँ ना। आपने कहा कि दया वाला भक्त हूँ तो मैं दया का तो पात्र हूँ ना तो मेरे ऊपर दया ही कीजिए। भगवान ने कहा हाँ देखो, अब ठीक है, अब तुम सही जगह आए हो। तो देखो, दया करके मैं तुम्हें उपाय बता देता हूँ, है ना? भक्त का अपराध करके आए हो ना, अम्बरीश जी का? आप दोबारा से उनकी शरण में जाओ, उनसे रक्षा की प्रार्थना करो, यदि वो क्षमा कर देंगे तो तुम्हारी रक्षा हो जाएगी, सुदर्शन भी अपने आप शांत हो जाएगा, अन्यथा मेरे कहने पे होने वाला नहीं नहीं है, है ना? ये मेरे कहने पे होने वाला नहीं है, आप उनकी शरण में जाओ। दुर्वासा जी ने ऐसा ही किया, तुरंत शरण में गए। अब देखिए, शरण में गए ना, अम्बरीश जी के मन में मान नहीं, अच्छा अभी तो बढ़िया आंखें दिखा रहे थे हमें, अब देखो कैसे हमारे पैरों में पड़े हैं। नहीं, मान मान अमान यहां एको नहीं, कोई मान नहीं, कोई अहंकार नहीं। भगवान के शरणागत है ना, हमें हमें मान के अपमान क्या नहीं। दुर्वासा जी ने जब शरण में गए हैं, क्षमा मांगी है, तो अम्बरीश जी ने उल्टा उनके चरण पकड़ लिए, प्रभु मुझे क्षमा कीजिए, मेरे कारण आपको इतना कष्ट हुआ, मेरे कारण आपको इतना कलेश उठाना पड़ा, मैं अधम हूं, मुझे क्षमा कीजिए। ये है भक्त की दीनता। ऐसे भक्त के रक्षक भगवान हैं, कोई मन में अहंकार नहीं। अच्छा बड़ी अभी आंखें दिखा देते हैं, नहीं, उल्टा अम्बरीश जी ने चरण पकड़ लिए। ऐसे होते हैं भक्त। तो यही अंतर है दया में और कृपा में। इसलिए भगवान से कोई ना कोई संबंध अवश्य जोड़ लेना चाहिए, है ना। और हमारे जो वैष्णव धर्मशास्त्र हैं उनमें भी भगवान की कृपा के लिए कोई ना कोई संबंध स्थापित करना परम आवश्यक माना गया है। दास्य हो, सख्य हो, वात्सल्य हो, मधुर हो, चारों भावों से कोई भी भगवान के साथ संबंध स्थापित किया जा सकता है, क्योंकि भगवान की दया तो चराचर प्राणी मात्र पर है, सब पर है। लेकिन उनकी दया की उस उपलब्धि के लिए, उसकी प्राप्ति के लिए उनसे संबंध स्थापित करना चाहिए, है, उनसे संबंध स्थापित करना चाहिए। जब विभीषण जी शरण में आए हैं तो विभीषण जी को क्या समझाया है? जननी जनक बंधु सुत दारा, तन धन भवन सुहृद परिवारा, सबके ममता ताग बटोरी, सबसे ममता छोड़ दो, और जोड़ो कहा? मम पद मन ही बाँध बल डोरी, और मेरे चरणों से बाँध दो। वही बात देखिए यहाँ पे दुर्वासा जी को समझाते हुए कह रहे हैं कि जिस जो मेरे भक्त अपनी स्त्री, घर, परिवार, परिजन, बंधु, बांधव सबको यहाँ तक कि इस लोक और परलोक की चिंता को भी छोड़कर केवल मेरे शरणागत हो चुके हैं। वही बात रघुनाथ जी कह रहे हैं। सबके ममता ताग बटोरी, मम पद बन ही बाँध बडोरी अस सज्जन मम उर बस कैसे, लोभी हृदय बसे धनु जैसे। ऐसे जो भक्त हैं वो सदा ही मेरे हृदय में निवास करते हैं, है ना। अन्य शरण दीखत नहीं, शरणागत पालक प्रभो, दीन द्वार क्रंदन करे, स्वीकारो सेवक प्रभु। हे नाथ, हे प्रभु, हमें स्वीकार कीजिए, अपनी शरण में स्वीकार कीजिए। तो ये तो देखिए अपना सत्संग यहाँ पूरा हो गया। देखिए मुख्य बात यहाँ पे क्या रही? भगवान की कृपा को साधना। भगवान की कृपा को कैसे साधा जा सकता है? अनन्य शरणागति, अनन्य चिंतियो सुमा, है ना, अनन्य रूप से उनका चिंतन, अनन्य रूप से उनका भजन। केवल आप हैं और कोई नहीं, केवल आप ही हैं मेरे, मैं किसी को नहीं जानता, ना अन्यम जाने न जाने न जाने, है ना। गुरु पितु मातु न जाने काहूं, कहूं स्वभाव नाथ पति आहूं। लक्ष्मण जी का वचन है, मैं किसी को नहीं जानता आपके सिवा, है ना। मोरे सब ही एक तुम स्वामी, दीन बंधु उर अंतर्जामी। आप ही मेरे लिए सब कुछ हो। राम जी लक्ष्मण जी को समझाते हैं ना, बड़ी धर्म कर्म की बातें समझाते हैं। अरे अयोध्या में सूना हो जाएगा, है ना, जिस राजा के राज्य में प्रजा दुखी रहती है वो राजा नरक का अधिकारी होता है। अच्छी बात नहीं है लक्ष्मण, तुम्हें रुकना चाहिए। लक्ष्मण जी कहते हैं मैं नहीं जानता किसी राज को, मैं नहीं जानता माता पिता को, मोरे सब ही एक तुम स्वामी, मेरे लिए आप ही सब कुछ हो, मैं तो आपको जानता हूं, है ना। ना तो नेह राम के मनियत सुहृद स्नेह जहालो, चाहे मेरे स्नेह हो चाहे मेरे प्रेमी हो, मैं आपके नाते से ही सबसे नाता समझता हूं, आपके नाते से ही सबसे नाता मानता हूं, अन्यथा मेरे लिए फिर आपसे ऊपर फिर कोई नहीं है, आप ही हो। तो राम जी कहते हैं यदि ऐसी बात है तो फिर चलो, फिर तो धर्म कर्म जहां लगी धर्म कर्म फिर तो आग लग जाए, छोड़ो अब तुम चलो। सो सब धर्म कर्म जली जाओ, है ना। भाजी माजी जह न राम पद पंकज भाव, जहां राम जी के चरणों में प्रेम नहीं फिर ऐसे धर्म कर्म में आग लग जानी चाहिए। आ, क्या करेंगे इसका, क्या करेंगे धर्म कर्म इकट्ठा करके? नहीं। इसलिए भगवान का प्रेम, भगवान की कृपा, भगवान की अनन्य अनन्य शरणागति, भगवान के प्रति प्रेम, संपूर्ण भाव से भगवान के प्रति समर्पण, यदि ये अभ्यास में आ गया, ये व्यवहार में आ गया, तो जिस हेतु मनुष्य शरीर मिला है, जिस हेतु ये मानव जीवन मिला है, वो सरलता से सिद्ध हो जाएगा।
और आज के लिए यहीं विश्राम देते हैं। जय जय।